Hello dear students, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। मैं हूं पूनम और मैं आपके लिए लेके आई हूं राजस्थान की कला संस्कृति। राजस्थान की कला संस्कृति से संबंधित ये स्पेशल एमसीक्यू सीरीज है, जिसके अंदर हम बहुत सारी जो कला संस्कृति से संबंधित क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे। जो आपका राजस्थान सीईटी एग्जाम है, जिसके अंदर कला संस्कृति का टॉपिक है, वो आपको आगे आने वाला जो एग्जाम होगा राजस्थान सीईटी, उसके अंदर ये क्वेश्चन है वो आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो हम सेलेक्ट करके आपके लिए लेके आए हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, उसमें बहुत सारी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपको एग्जाम में हेल्पफुल साबित होंगे। तो चलिए जो पहला क्वेश्चन है वो देखते हैं, लेक्चर स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, मादलिया पहना जाता है। तो जो मादलिया होता है वो पहना जाता है, कहाँ पे पहना जाता है आपको ये बताना है। ऑप्शन है भुजाओं पर, ललाट पर, गले पर या कलाई पर। तो जो मादलिया है वो कहाँ पे पहना जाता है, इसका आंसर है गले पर। मादलिया है वो गले के अंदर पहना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या है? तो भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या है, ये छेड़ा फाड़ना होता है वो किसको कहा जाता है? त्योहार को, तलाक, विवाह या पुत्र जन्म। तो भीलों में छेड़ा फाड़ना है वो क्या होता है? तो भीलों में जो छेड़ा फाड़ना होता है उसको तलाक कहा जाता है। अगर वो छेड़ा छेड़ा फाड़ते हैं तो उसको तलाक है वो मान लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान संस्कृति में जनोटन क्या है? विपक्ष की ओर से दिया जाने वाला भोज, भूमि का माप, एक प्रकार लोकगीत या एक कृषि कर। तो राजस्थान संस्कृति में जानोटन क्या है? यह वर पक्ष की ओर से दिया जाने वाला भोज होता है। ये वर विपक्ष नहीं, ये वर पक्ष है। तो वर पक्ष की ओर दिया जाने वाला जो भोज है वो एक उसको जानोटन है वो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भील जनजाति में कछाऊ कौन पहनता है? तो जो भील जनजाति है उसमें कछाऊ कौन पहनता है? पुरुष, महिलाएं, नवयुवक लड़का या बालक। तो भील जनजाति में कछाऊ कौन पहनता है? वो पहनती है महिलाएं। महिलाएं हैं वो भील, जो भील जनजाति की जो महिलाएं होती हैं वो कछाऊ नामक वस्त्र है वो पहनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी संस्कृति में ओलंदी क्या है? तो राजस्थान संस्कृति में ओलंदी किसको कहा जाता है?
विवाह का एक प्रकार, एक देसी खेल, नववधु के साथ जाने वाली लड़की या स्त्री या राजस्थानी लोकगीत। तो राजस्थानी संस्कृति में ओलंदी क्या है? यह है नववधु के साथ जाने वाली लड़की या स्त्री है, उसको ओलंदी है वो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल्ला आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो जो बल्ला आभूषण है वो कहाँ पहना जाता है? सिर पर, कान में, नाक में या हाथों पर? तो इसका जो राइट आंसर है वो है हाथों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंठी नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो कंठी नामक आभूषण है वो कहाँ पहना जाता है? कान में, सिर पर, गले में, हाथ में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा गले में। कंठी नामक आभूषण है वो गले में पहना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाली पहली राजपूत रियासत थी। तो जो सती प्रथा है उस पर प्रतिबंध लगाने वाली पहली राजपूत रियासत थी कौन सी थी? ऑप्शन है जोधपुर, बूंदी, कोटा या जयपुर। तो सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाली पहली राजपूत रियासत थी वो थी बूंदी। बूंदी रियासत ने सबसे पहले सती प्रथा पर प्रतिबंध है वो लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मारवाड़ में दामिनी क्या था? तो जो मारवाड़ है उसमें दामिनी क्या था? ओढ़नी का एक प्रकार, कलात्मक जूतियां, एक राजस्व कर या सिंचाई करने का औजार। तो मारवाड़ में दामिनी क्या था? ओढ़नी का एक प्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लहरिया स्त्रियों द्वारा किस मास में ओढ़ा जाता है? तो जो लहरिया होता है वो स्त्रियों द्वारा किस मास में ओढ़ा जाता है? माघ, फाल्गुन, श्रावण या कार्तिक। तो लहरिया स्त्रियों द्वारा किस मास में ओढ़ा जाता है? इसका जो राइट आंसर है वो श्रावण। श्रावण महीने के अंदर महिलाएं हैं वो लहरिया ओढ़ती है। नेक्स्ट है, तगड़ी क्या है? तो तगड़ी क्या है? आभूषण, वस्त्र, वाद्ययंत्र, लकड़ी का खिलौना। तो तगड़ी है वो क्या है? ये एक आभूषण है और ये कमर में बांधा जाता है, पहना जाता है। जो तगड़ी है वो एक आभूषण का प्रकार है। नेक्स्ट है, जन्म के समय एक आयोजन जिसमें पूजा के लिए गांव के कुएं पर एक शोभा यात्रा ले जाई जाती है, इसको क्या कहते हैं? केरियावर, जलवा समारोह, तोरण समारोह या इनमें से कोई नहीं। तो जन्म के समय एक आयोजन जिसमें पूजा के लिए गांव के कुएं पर एक शोभा यात्रा ले जाई जाती है, उसको क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है जलवा समारोह। नेक्स्ट क्वेश्चन, चूप नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो जो चूप नामक आभूषण होता है वो कहाँ पहना जाता है? हाथ, दांत, अंगुली या नाक। तो चूप नामक आभूषण है वो कहाँ पहना जाता है? इसका जो राइट आंसर है वो है दांत। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेमद आभूषण पहना जाता है। तो जो मेमद आभूषण है वो कहाँ पहना जाता है? सिर पर, कमर पर, भुजा पर या पैरों पर। तो मेमद मेमंद आभूषण है वो पहना जाता है सिर पर।
ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्थान पर इतिहास में जौहर होने का उल्लेख नहीं पाया जाता? तो इसमें से कौन सा स्थान है जिसके अंदर जौहर होने का उल्लेख है वो नहीं पाया जाता? गांगरोन, रणथंभौर, जालोर या सिरोही। तो निम्न में से किस स्थान पर इतिहास में जौहर होने का उल्लेख है वो नहीं पाया जाता? तो इसका राइट आंसर है सिरोही। सिरोही के अंदर जौहर होने का उल्लेख है वो नहीं पाया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोताना प्रथा के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो जो मोताना प्रथा है उसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? पहला ऑप्शन है, किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु होने पर मृत्यु स्थान के स्वामी से हर्जा हर्जाना वसूलना। दूसरा, किसी व्यक्ति की मृत्यु के बदले दूसरी को मौत के घाट उतारना। तीसरा, किसी व्यक्ति की मृत्यु होने पर उसके पूर्ण जीवित होने की मान्यता। और चौथा है, किसी व्यक्ति की मृत्यु होने पर किया जाने वाला शोक कार्यक्रम। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपको बताना है। मोताना प्रथा के संबंध में कौन सा सही कथन है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है, किसी व्यक्ति की संदिग्ध मृत्यु होने पर मृत्यु स्थान के स्वामी से हर्जाना वसूलना, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा आभूषण नाक का आभूषण नहीं है? तो इसमें आभूषण दिए गए हैं, आपको ये बताना है कि इसमें कौन सा जो आभूषण है वो नाक का आभूषण है वो नहीं है। ऑप्शन है लौंग, नथ, चोप या मादलिया। तो जो इसका राइट आंसर है मादलिया। मादलिया है वह गले में पहना जाता है और लौंग, नथ और चोप है वो नाक के आभूषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरी भात की ओढ़नी किस जाति के स्त्रियों में लोकप्रिय है? तो केरी भात की ओढ़नी किस जाति की स्त्रियों में लोकप्रिय है? जाट महिलाएं, आदिवासी महिलाएं, ब्राह्मण महिलाएं या राजपूत महिलाएं? तो केरी भात की ओढ़नी किस जाति की स्त्रियों में लोकप्रिय है? इसका जो राइट आंसर है वो है आदिवासी महिलाएं। जो आदिवासी महिलाएं हैं वो केरी भात की ओढ़नी है वो ओढ़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोरबंद आभूषण है। तो जो गोरबंद आभूषण है वो क्या है? राजस्थान महिलाओं द्वारा गले में पहनने का, राजस्थान महिलाओं द्वारा विवाह के समय पहनने वाला विशेष आभूषण, तीसरा ऊंट के गले का आभूषण, चौथा महिलाओं के हाथ में पहनने का बाजूबंद। तो गोरबंद आभूषण है, इसका जो राइट आंसर है वो है ऊंट के गले का आभूषण। नेक्स्ट क्वेश्चन, तार भात की ओढ़नी राजस्थान की किन स्त्रियों की लोकप्रिय वेशभूषा है? राजपूत स्त्रियां, गुज्जर स्त्रियां, आदिवासी स्त्रियां या जाट स्त्रियां? तो ताराबाद की ओढ़नी है वो राजस्थान की किन स्त्रियों की लोकप्रिय वेशभूषा है? इसका जो राइट आंसर है वो है आदिवासी स्त्रियां। नेक्स्ट क्वेश्चन, वयोवृद्ध के देहावसान पर शमशान ले जाते समय रास्ते में अर्थी पर पैसे फेंके जाते हैं, उसे क्या कहते हैं? न्योछावर, बिखेर, सामेला या उछाल। तो वयोवृद्ध के देहावसान पर शमशान ले जाते समय रास्ते में जो अर्थी पर पैसे फेंके जाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं बिखेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजपूत में डाबरिया से तात्पर्य है। तो राजपूतों में जो डाबरिया है वो किसे कहा जाता है? विवाह में दिया जाने वाला दहेज, बंधुआ मजदूर, दास दासियां या कन्या विवाह में कन्या के साथ दहेज में गए दास दासियां। तो राजपूतों में जो डाबरिया है उसका क्या अर्थ है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है कन्या विवाह में कन्या के साथ दहेज में गए जो दास दासियां होते हैं उनको डाबरिया है वो कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान में प्रचलित प्रथा मृत्यु भोज को कहते हैं। तो राजस्थान में जो प्रचलित प्रथा मृत्यु भोज है उसको क्या कहते हैं? मोसर, सोग, शोक, त्रयोदशी संस्कार। तो राजस्थान में प्रचलित प्रथा मृत्यु भोज को मोसर है वो कहा जाता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये थे हमारे जो rajasthan CET exam है उसके लिए राजस्थान की जो कला संस्कृति है उससे संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। Thank you.